सचिन के लव लाइफ किसी फिल्मी कहानी की तरह रही इसमें एक्षन, ड्रामा और इमोशन तीनों थी इस कहानी की शुरुआत तब होई जब सचिन MBA की पढ़ाई के लिए लंदन गए दिल्ली के एरफोर्स बालभार्थी स्कूल और फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के संथी स्टीफन स्कॉलेज से पढ़ाई करने के बाद सचिन MBA के लिए पैंसलवेनिया यूनिवर्सिटी चले गए और लंदन में ही पढ़ाई के दौरान सचिन पाइलर्ट की मुलाखास सारा अब्दुल्ला से रुगाई कुछी दिनों में ये दोनों डेट करने लगे दरसल सारा कश्मीर के पूरुसिया फारुख अब्दुल्ला की बेटी और उमर अब्दुल्ला की बेहन MBA करने के बाद सचिन भारत लोटा है लेकिन सारा को पढ़ाई के लिए लंदन में ही रुखना पाई हलंकि भारत और लंदन की बीच की दूरी भी दोनों की प्यार को कम नहीं कर सकते इमेल और फोन के जरीये रोजाना बाते चलती रहा ये सलसला यूभी लगता दर्फरा रहा और फिर खरीब तीन सार बार आखिर कार वो वक्त भी आ गया जब सचिन और सारा अपने घरवालों को अपने रिष्टे की बात बताने वारे थे सचिन हिंदू और सारा मुष्टे दो अलग अलग धर्मों के इस मिलन में परिशानी भी होनी थी और हुई भी जब दोनों ने अपने घरवालों को बताया कि वो शादी करना चाहते हैं तो उनके प्यार के बीच मज़भी दिवार आ गई सचिन और सारा के बीच मजभी दिवार खड़ी कर दी गई दोनों के घरवालों ने इस रिष्टे को अपनाने से इंकार कर दिया सचिन के परिवार ने एस रिष्टे से साफ इंकार किया तो सारा के लिए भी रहासान नहीं थी अरे पूद के मताबिक पेता फारुफ अब्दुल्ला ने इस पर बात करने से ही इंकार कर दिया था लेकिन सारा ने भी हार नहीं माने वो कुछ दिनों तर रोध होकर घरवालों को बनाने की कोशिश करती रही लेकिन इसके बाद भी घरवाले नहीं माले तो सचीन और सारा ने बिना किसी की परवाह किये जनवरी 2004 में शादी करी इस शादी में अब्दुल्ला परिवार का कोई सदस शामिल नहीं हुआ सचीन के परिवार उनका साथ दिया था अलंकि कुछ समय बाद अब्दुला परिवार ने भी इस रिष्टे को खबूल किया और अरिकांश फिल्मों की तरह यहां भी अलग स्टोरी की एंडिंग है भी ही रही अलंकि यह बात अलग है कि इसके लिए सचीन और सारा को बहुत मश्रक्त करने पर दो सचीन आज जहां राजनीती में अपनी अलग पहचान बना चुके हैं वह सारा सामाजिक कामों में लगातार फित्को फिस्त रही दो हो के दो बच्चे भी हैं और सचीन पाइलेट शादी से पहले राजनीती में खदम रखने के बारे में कभी सोचते भी नहीं थे लेकिन अचानक पता राजेश पाइलेट के एक एक एकसिडेंट में मौत के बार उन्हें राजनीती में उतरना पड़ा जब सचीन सियासत में आये तो उनकी उम्र महस 26 साल थी और सचीन ने 2004 लोग सभा चुनाव में 200 सीट से एक बड़ी जीत हासिल की थी और उसके बार उन्होंने मनमोहन सरकार में कींदिय मंत्वी पत्थी हासिल किया 2018 में राजस्थान में जब कॉंगल्स की सरकार बनी तो उसमें सचीन पाइलेट का एक बड़ा खेरदार था मैं सचीन पाइलेट ईश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के समिदान के प्रती सची शद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत के प्रभुता और अखंड़दा अक्षुन रखूँगा मैं महारत के राज के मंत्र के रूप में अपने कर्तवियों का शद्दा पूर्वक और शुत अंदकरन से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिदान और विदी के अनुसार न्याय करूँगा मैं मैं सचिन पाइलेट इश्पर की शपत लेता हूँ कि जो विश्थान राज जी के मंत्र के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्र के रूप में अपने कर्तव्यों के समयक निर्वन के लिए ऐसा करना अदेक्षित होगा मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अध्यपक्ष रूप से संचूचित या प्रकट नहीं करूँगा